लास्ट क्लास में हमने विज्वल स्टूडियो स्टूडियो मैनेजमेंट इनके बारे में दिखा था और हमने पूरा नियर कर लिया था तो एक बार फिर से आपको यह अस्टूडियो दिखा देता हूं जिसी अकल एक form design किया था इसकी लिए टेबल से एक बार में फिर से design करके दिखा जो तो form इसमें connection भी establish कर दें ठीक है हमें क्या क्या करना है आज मैं आपको बदते हूँ पहले ठीक है design database connection हम देखने वाले ठीक है इसके लिए साथ से पहले हम क्या करेंगे form design करेंगे खिना steps वाले क्या क्या करने है इसके पहले एक काम किया जाता है वह database तो आपका अगर एक admission form देखते हैं आप admission form है तो पहले उसको paper पर design किया जाता है admission form को इसमें कौन-कौन से field होगे admission form में ठीक है उसके बाद database करने वाले सबसे पहले हम देखते हैं form form ने design किया था इसको एक बार फिर संद देख लिए तो इसको मैं delete करता होगी और इसमें यह मैंने बताया था कल आपको यह standard toolbar इसमें लगबख सारे tools toolbar है एक बार में सारे toolbar में आप देखेंगे तो आपको add rotator का use अब नहीं रहा पहले बहुत होता था advertisement rotate करने के लिए ठीक है बटन calendar check box list box यह सारे fields हम देखने वाले इसमें कुछ-कुछ fields देखने वाले से button हम देखेंगे यहाँ पर drop-down देखेंगे file upload control देखने वाले image control देखने वाले है image button हाँ आपको बताते है level हम आपको बताएंगे list box देखेंगे हम यहाँ से और radio button text box यह हम देखने वाले ठीक है इसके बाद data के अंदर अब data को अगर हमें display करना है कहीं पर आप देखते हैं कि ग्रिड में ऐसा data आप display हो जाता है इसे कि आप result देखते है एक्जाम में तो आउपर डेटा आता नीचे आपका calculated table आता छोटा सा जिसमें आपको detail मिलता है कि आपके subject subject क्या थे उसमें क्या आपको marks मिले हैं कितने में समाक्स मिलें वो सम मिलता है आपको तो इसके लिए हम यूज करेंगे grid view control जिससे data हमारे विए इमेज भी डिस्प्ले करा सकते ग्रिड विव में और इसके च्लिक करके आए नेक्स्ट पेज़के भी हम जा सकते हैं यह options में होते हैं ठीक है next one validations validations भी कुछ है हमारे पाद जैसे compare to validator जैसे compare करते हैं password को ऊपर एक password हमें डाला नीचे एक password डाला जैसे दो text box है तो दोनो text box को compare कर लेते हैं custom validator इसमें है आप बना सकते हैं अपना range है range fix कर जैसे age किसी की put up करवारी तो 18-2 हमने 35 रखती तो वो यह जोएगा एक है important regular expression इस regular expression को हम custom करके बहुत कुछ बना सकते हैं ठीक है जैसे कि अगर आपको बनाना है email email बनाना text box तो text box में अगर यह set कर देंगे तो अगर उसमें email id को गलक्त डालता है इनकेस और देगा और वो लेगा कि प्लीज enter your proper email address और आप उसमें example भी दे सकते हैं शोटा सकी ऐसे आप दे सकते हैं एक है required feel validator इस required feel validator से हर एक text box को require आप बना सकते हैं जिसको आप बनाना चाहते हैं आप देखे रेगलर expression validator जो है इसमें phone number पिन कोड इन सब की वस्था भी है अगर 10 डिजिट का हमें mobile number को टप कर आना है text box में तो हम इसको custom कर लेंगे यह आगे हम देखेंगे नैविगेशन कुछ नैविगेशन जैसे आप मेन्यू कंट्रोल बना सकते हैं sideview बना सकते हैं ट्री बना सकते हैं यह सब operation house replacement कुछ login आपके बने हैं already इसमें पहले से इसे login login name status view recovery change password यह सारे options में दिये है और हम इसमें से देखेंगे standard controls में से कुछ data में से grid view वैलिडेशन में से कुछ हम आपको बताएंगे ठीक है navigation का यूज नहीं करेंगे login पार्ट कभी यूज नहीं करेंगे login हम आपको अपना custom login बनाना बताएंगे ठीक है और हमें यूज करना है html के यूज टेवल है इसका हम designing के लिए यूज करते हैं यह टेवल को हम ड्रैक करके यहां लेका राते हैं यहां के टेवल के फस्ट टेवल टेवल का स्ट्ट्चर देखने क्या होता है टेवल में होती टेवल रोग करना है इसको हम राइट क्लिक करके और बिना बटन को छोड़ को करेंगे के राईट क्लिक करेंगे हम इस पर और प्रॉपटी बेग Particularly हमें करना है कि मैं अलाइज्मेंट टॉप इससे लुफित बारमारा है चला जाएगा उपर ठीक है जो भी नद्र McMill मेरें ठीक हिर लिखना चाहते लिखा ताकल स्थरीक्शन दॉLED को और यहां से हम इसका size बढ़ा सकते हैं जैसे हमने आपको बताया था H1, H2, H3 यह सब ते हमारे पास ठीक है इनका यूज आप कर सकते हैं यह है जैसे मैंने इसको दे दिए H2 और size इसका हमने यहां से increase करके कर दिया सॉरी color कर दिये अब हम यहां पर registration form बनाते है registration form में आज हम multiple values लेगे ठीक है उन multiple values इस तरह से value लेने वाले है ताकि controls हमारे ज्यादा ज्यादा यूज हो सबसे पहले में लिखता हूँ इसे details लेने वाले ठीक है और मैंने आपको कल बताया था कि इन टीडी में हम डारेट यह कर सकते हैं आप प्रेस करेंगे तो यह अपने आप यह बढ़ जाएगी ठीक है लिखने के लिए आईडल है यह एकदम इसमें आप डारेट डेटा लिख सकते हैं यह समने लिख दिया यह पर रेडियो पटन लें ठीक है तो यह अपर रेडियो पटन में अज़ा है हमारी ठीक है उर्सन ले सके हम यह स्लेट करवाएंगे छिटी आप यह पर हम डॉपडाउन ले सके और हम साथ मिले रहे हैं एड्रेस तो फील्ड हमारे होगी 1,2,3,4,5 फील्ड हम ले लिए ठीक है हम इसके सामने रखते हैं कंट्रोल्स जैसे की स्टेंडर कंट्रोल से हमें लेना है टेक्स्ट बॉक्स का यूज हम सबस्पहले करेंगे हमने यहां को टक किया यह टेक्स बॉक्स है ड्रैगन ड्रॉफ फैसिलिटी ठीक है ड्रैगन ड्रॉफ फीचर है सीधा आपको यहां से ड्रैग करना है और उस लोकेशन पर आप रख सकते माउस उठा के जहां आप उसको रखना चाहती है हमने पुट अप करें देखिए होगे इसको बढ़ा देते साइस को यह हमने क्या किया इसी को हमने कॉपी करके यहां पेस्ट कर दिया जैंडर प्रेशन की बात नहीं समा गई तो क्या होगा म फिसको डाटल पर एपकेक हो उसका के साथ तो इस में लेंगे रेडियो कंट्रोल ठीक है रेडियो लिस्ट लेंगे यह रेडियो लिस्ट है मारे पास रेडियो लिस्ट को मैं यहां पर ड्रॉप किया कल मैं आ Clevon n aolnum अगर ना आए ऐसा है तो इस पिक लिक करके इसके मास्टाइट करेंगे एड़ करेंगे एड़ करके हमने यहां पर लिखा जैंडर पेल सॉरी पेल अब देखिए आ रहा हमारा वर्टिकल ठीक है हमें होरिजोंटल करना तो क्या करेंगे इसके लिए इसको सेलेट करें राइट क्लिक करिए और यह यह प्रॉपर्टी विंडो हमारी यहां से अदे इससे सब कुछ कर सकते हैं कलार थीम डिजाइन सब बना सकते हैं ठीक है तो इ इसके लिए हम यह वर्टिकल जो है इस डारेक्शिन को हम कर देंगे होरिजोंटल करेंगे सिटी में तो हम यहां से लेते हैं डॉप डाउन बटन यह डॉप डाउन लिस्ट है हमारे पास इसको हमने ड्रॉप किया यहां पर और इसके भी एडिट पर जाकर हम यहां सिटी लिखा यह हैडिंग आएगी स्लेक्ट सिटी ठीक एड़ किए स्कुन में पर हमने यहां लिखाएगा सिटी कुछ डाल देता है यह से जबलपुर न डाल दिए डंटी लिख इसको रिमूव करता हूं ठीक नीचे से और 258 डाले इसमें indirect, इसका साइस कर चाहें तो सकतार कर सकते हैं तो पहले थोड़ा थोड़ा समचा रहे यह करते हैं इसका साइस कम करना है ज्यादा साइस होगा इसका लगभा堆 इतना है तो सब्ढकरते 500 इसको भी कर देंगे 400 यहां से आके डारेट आफ 400 टाइप करिए मिटाके कोई दिक्कत नहीं वैसा ले ले गई है ठीक है इसको भी हम करके 400 विट इसके एक सिमिलाइटी बनी लहेगी इसकी के सारे कंट्रोल्स एक से नजर आएंगे यह देखिए विट 400 एड्रेस हम क्या करें गेस टेक्स बॉक्स कापी करके हम पेस्त कर देлично है आँ ठैक्स बॉक्स की प्रॉपटी सिंगल लाइन है इसको हम करते हैं मलटी लाइन यह मल्टी और यहां रोघ जो जीरो लिखा है इस रहो को हम करतेंगे 5 टैंजो आपको करना हो 5 हमने फिलाल कर देंगी इतना बड़ा यह बन जाएगा नीचे हम रखते हैं बटन टेकर के लाते हैं यह द्रॉप किया और इस बटन पर हमने किया यह बटन हमारी कयार है अब यह बता दूंँ आपको डेटा वेस पंद का क्रिएशन का कैसे कैसे क्या च्या करना है स्टैप से ठीक है उसके बाद फिर्म इसको कंटीनू करते हैं कि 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 कर आप कुछ तरह का स्ट्रक्शर में लेगा ठीक है अभी बनाएगे हैं से डेटावेस डेटावेस में जाके कि स्टूड़न बनेगा टेविल बनीगे हमारी जो भी हम टेविल बनाना चाहिए उसमें कुछ कॉलम पूट अप करेंगे ठीक है उसके बाद हम फॉर्म डिजनि करेंगे जूनेदे खाओ कर लिया है ठीक है इसके बाद उसके बाद हम करेंगी में करेंगे डेटावेस कॉनेक्शन यह शेर करदी graffiti ठीक है, database connection इस्टैबलिश करेंगे, जिसमें server explorer हमें मिलेगा यहाँ पर server explorer में जाके हम यहां गरेंगे, add connection, add connection के बात में server का हमें यहां यहां पर नाम देना पड़ेगा और refresh करेंगे, जैसे refresh करते हैं यहां पर database की नाम आना शुरू हो जाते हैं तो आगे हम चलेंगे, आगे इसको अपने प्रोजेक्ट से connect करने के लिए होता है ठीक है यही जब online website करते हैं तो वहाँ पभी cweb config file का use होता है ठीक है यह हो गया फिर इसके बाद हमें क्या करना है अब set करना है connection connection कैसे set हो तो select the table from sql server ठीक है server explorer और drop on the aspx page जैसे में asps page में इसको drop कर देंगे तो इक grid आएगे उसके बाद हम इस grid को delete कर देंगे पूरे data को लिखना after we open the config file set the connection इसके बाद जो भी element है इसको delete करनेगे इससे हमारा कोई भी लेन देंगे ठीक है यह सिर्फ हमारे connection को establish करने के लिए था यह connection establish वाएगा यहां connection name दे सकते हैं ठीक है यहां पर database का नाम आजागा जो database हमने बनाया ठीक है इसके बाद इसको हम save करेंगे फिल लिखा फिमस कोट और जैसे insertion का code है तो इस code को हम यहां पर करेंगे भी सबसे पहले हम यह काम कर ले ठीक है चलिए form हमारा design हो गया है इसमें connect करते पहले connect कैसी किया जाता इसको जैसे आप open करेंगे Microsoft SQL Server Management Studio यहां पर database बनता ठीक है इसको जैसे आप database create करेंगे इसको open करेंगे तो इस तरह से कुछ आए गई है यह ऐसा ठीक है यह सर्वर नीम यह सर्वर नीम यह विंडो अथेंटिकेशन मोड में विंडो अथेंटिकेशन मतलब कि हम विंडोज में चला रहे हैं विंडोज के सर्वर को एक्सिस करें लोकल सर्वर को ठीक है यदि आपको में सर्वर पर जाना है तो यहां से आपको सर्वर अथेंटिकेश अधर? अधिया bisschen सदेटावलेश हो गया? ठीक है यह डेटावेसis डेटावेसे विण device उनगे क्लिक करेंगे यह exploit होगे डेटावेस जितने डेटावेस बने हैं इतने ठीक है तो हम नए डेटावेस अपना बनाने वाले हैं इसमें करेंगे राइट क्लिक या न्यू new database option ठीक है यह क्लिक किया हमने यह न्यूटेट database script यह आगे हमारे पास डायलोग बॉक्स इसमें हम database का नाम दे रहें सपोज हमने दिया ठीक है और हमने किया ओके यह करेंगे एक रियेट हो रहा है डीटावेस क्रीट होने के बाद इस लिस्ट में वो database सबसे नीचे लिखिया आगया है यह ठीक है यह आरेंज है सौर्टिंग में है ठीक है यहां पर तक्षिला सबसे नीचे आया है यहां पर उपन किया अब आप इसमें देखेंगे इसमें काफी सारी option देख रहें है ठीक है सौरी डेटावेस को explore करना यह दिखिए एकस ल॓र ये कर रही है यह त्रीया इ constructive neue option पर यहां पर क्लिक करना है इसका खुल लएगा schema schema मतलब structure of table यह सब बोल सकते है ठीक है स्ट्रक्शर को स्कीमा ही कहा जाता है यह खुल कि इसका स्ट्रक्शर इस स्ट्रक्शर में हम अपनी टेविल को क्रियेट करेंगे एक बार देख लिए थे कॉनकॉन से लिमेंट थे हमारे पास सॉरी यह देखिए नेम डेट ऑब बार जेंडर सिटी एड्रेस ठीक है एक बात याद रखना जब भी टेविल बनाना हमेशा आईडी का प्रयूप करना आईडी हमेशा यूज करनी आईडी में इसकी सेटिक करनी है, किस तरह से कि जाएगे यह यहra आना इस प прик डिएंटी स्पेसिफिकेंशन, इस पर क्लिक करने के बाद लिखा रहेगा इस इस स्पीजि जम तरा को यस करने, यह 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 सो गया. आब देखें क्या बोला ही, जै सही यह सहत हुआ , तो क्या हुआ है?, identity increment game y1, से बढ़ेगी हमेशा और एक उसमेंग्रीमेंट होगा एक से शुरू होगा पहले तो दूसरी बात पहली बात यह और दूसरी बात क्या है प्रिटेयडण स्वाइटूट this अधिक्ट की अधिक्तम जी सब से में आधिक्तम कितने स्थाटॆ भिट्टर इंड हें ना क서 ईसके बाद एक देट ऑफ बर्थ जैंडर सिटी अड्रेस ठीक है नें लेता है एंडीत आउप बर्त किमने लिए डी ओवी एर टेर हम ले रहे हैं ठीक है क्योंकि बैकेंड में गया स्टोर हो रहा है किसी गों नहीं पता है कि यह दिट अबुर्ट आपश्छन जाहारा कि फॉर्मिटॉ इसमें आप लिख यह रहे हैं है कि रेंग के प्राइब में फाइव टॉदॉद नियूम दॉद यहां यहां पर दे रहे हैं date of birth के बाद जेंडर city और एड्रेस हमने लिखा जेंडर पुटप किया यहां भी हमने लिखा वेर केर इसका size अधिक्तम 10 रखो क्यों क्योंकि इसमें male female ही और इस सब चीज़ाइड होनी है तो हमने 10 रखा इसका size ठीक है फिर हमने लिया city city का size 20 रख दिया और आखरी वाला है address address बड़े हो सकते हैं इसलिए हम उसका लेंगे size where care max max मतलब जितना data आप डालो को इतना data accept कर ले गए अब table को हम save करने वाले यह save हमने किया इसका हमने नाम रखा और इजी इसको करने की बाद हम करेंगे ओके यह table हमारी बन गई इसमें किसी को डाउट है कि database में table बनाने में किसी को भी हो तो पूछ ले इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं सर्ट डेटा टाइप चेंज कर सकते हैं बाद में बिल्कुल चेंज कर सकती डेटा टाइप देखिए एक हां बहुत अच्छा कॉशन है पहली बार जब इस आप्षण को सारी पर्मिशन आपको डेघा ओकिए करते हो के ये जेंडर है 20 है, 10 है 20 कर देंगा है, ये कि मैंने 20 कर दिया, सेव कर दिया, सेव होगे completely, ठीक है, ये होगया काम, तो अब हम इसको देखते हैं आगे, ये database हमने create किया, database हमें इस पर काम कर रहे है, ठीक है, इसमें क्या-क्या काम करना, बता दूँए, पहले, अयुए इस फाइल के निसौर हम काम कर लेते हैं इस यह लिखा है data एक्स्प्लोवः सर्वर एक्स्प्रूऌड कॉनेक्शन ठीक है फिर सर्वर नीम डला है ठीक है फिर अटैटाबीस च्छेज़ करें कर सकते। शिर आगे मैं आपको यहां पर डारेट करके दिखात Jen सरवर एकष्बूबर में आपको जाना है है डिटाबेस और पर राइट क्लिक करना है कि किया करते हैं यह जो हमारा यह सर्वर खुला है सबसे टॉप में क्या करना राइट क्लिक करना है ठीक है और प्रॉपर्टी में जाना सीधर ठीक है प्रॉपर्टी में जाने के बाद यह सबसु ऊपर लिखा रहा था नेम यह सर्वर नेम कहलाता है जPlease इस नेम को कॉपी करेंगी के वाद सीधा में आब पेस्ट कर देंगे ज्यसी कारेगी नीचे डीटाबीेस के आप्शन लट वह गया देखिए मिने वेकशन को हटातेयं हम अब डिशेवल इने वल्ड लिक करिए मिक रोध को बहुत crypto नजर तर आएंगे से यह देखिए काभी सारे डिटाबेसेस हैं इसमें से हमारे काम का जो हमने बनाया वह है तक्षिला ठीक है यह लिया यहां से connection test कर लीजिए यह देखिए text test connection succeed after that okay okay करने के बाद यहां पर सर जो हमारा डेटाबेस हो एड हो गया देखिए ओगे ने तक्षिला डॉट डीवियो ठीक है डेटाबेस ऑब्जेट बोलते हैं इसको यह क्लिक किया क्योंकि यहां पर object ही है टेबल तो हमारी यहां बनी है ठीक है यहां पर इसके थुरूइं काम करन यह टेबल हमारी देखिए और यही टेबल इस टेबल की यह फिल्ड है यह देख लिए आइडी ने डेट आप बर जैंडर सिटी एड्रिस ही है ठीक है फिर उससे स्टैप के साफसे ने क्या बोला है करने के बाद सेलेक्ट टेवल फ्रॉम स्कुल सरवर एंड्रॉब द्रॉ आफ्टर डिलीटिंग डिलीट ग्रिड एंड एसकुल डिवाद में करते रहेंगे एक लिए ठीक है पहले हम लेके आते हैं यह हमारा एसपी एक्स पेज है ठीक है इस एस पीएक्स पेज में हम सर्वर एक्सप्रॉर बजाके स्टेवल को सीधा ड्रैक करते हैं ठीक है अब इसको हम सेब कर लेते हैं और आपको हम बताते है वैश्जिक फॉसारी आश रेख वंतरी। इसमें और जिए और इसमें कोई भी चेंजिस करते हैं या उपर है किया पर एक ऐस्ट्रिक बन जाता है डेटा सेव नहीं है ठीक है चेंजेस इसमें हुए है डेटा सेव नहीं है अभी देखिए एप वैब कॉन्टिक फाइल है हमारे पास में है ठीक है हम चलते हैं अपने एस्वी एक स्पीच पे इस पे क्लिक करते हैं अब हमें से कोई लेने दिन नहीं है इसको हम डिलीट करते हैं यह हमने इसको डिलीट करते हैं इस काम को करने से क्या हुआ वैब कॉन्टिक फाइल हमारी तयार होगी देखिए कनेक्शन आ गए है इसको मं चोटा करेंगे जिसको म करते हैं एसके बदिल इनिशल का मतलब रहता है रखने चेटिक हैं अ hosts op प्रोवाइडर कौन से एस्सिस्ट्म.Data.Skill Client ठीक है इस सबर्त डीटाबेस ठीह होगा आप इसको हम यहां से कलोस करते है क्लोस करने के बाद हम इस पह रेंख से क्या करना है इब थेख लेते फिर से ठीक है हमारा काम होगे complete फिरदेजीन dependent करना है अब हमें क्या क्या करना वहम दिखा देते पहले हमें नेम स्पेस एड करने हैं वरिवल एड करने हैं connection बनाना है command बनानी फिर आईगी reader class देखिये इसमें वाई default आपको ये मिलेंगे इतना option आपको वाई default मिलेगा हमें एड करना है नाइंट और कंफिग्रेशन फाइल इसके बाद में पब्लिकली हम यहां पे दो गरीवल्ट डेक्लियर करेंगे cn और cn ठीक है इसके बाद नोड जो हमारा इवेंट है इस लोड इवेंट में क्या करेंगे connection establish करेंगे इसके लिए cn new इसे object हम बनाते जावा में new का यूज करेंगे new sql connection configuration manager.connection string और इस script में जो हमने बनाया वहां पर object name अपना sorry string name webconfig file पर हमने बनाया टीके जीजी आईटीस की जब हम क्या लिख देंगे tk.connection string ठीक है यह हमारा होगे अब हम बटन पर आके हम अपना काम करेंगे ठीक है बटन पर आके क्या क्या करते हूं आपको बताते हैं ठीक है सबसे पहले हम यह काम कर ली करना है आपको जैसे यह हमारा एक पेज है कोडिंग की लिए कलग पेज होता है इसमें इससे लिखाना default.aspx इस पर डबल क्लिक करेंगे डबल क्लिक करने पर लोड इसका लोड इवेंट खुल गया ठीक है यह हमारी आ गई आपS. comics फाइल में इस फाइल हम हम और यह सकते हैं राइट लोड करके और घूपर घृब सकते हैं ठीक है ऐसे करके हम काम कर सकते हैं现 हमें फिलाल वो काम करने हैं जो हमने भी बात किया है आप से हम धियो कोड पर चलते हैं अभी आप देखेंगे इतना नेव इस पेसे में जुड़े हैं यूजिंग सिस्टम कलेक्शन वैब यूई यूई वैब कंट्रोल्स यह सब इसने ले लिए हैं ठीक है इन बिल्ड रहते बना है डॉट एसक्यू एल नीचे क्लाइंट है एरुस आप स्लेट करके इसको बना सकते देखिए इस तरह आप टाइप करेंगे तो कभी एरर नहीं आएगी लेकिन यदि आपने ऐसा टाइप करना शुरू किया कि यूजिंग एर सिस्टम इस पर हो जाती कई बार ठीक है यह निचिए एक फाइल लगेगी इसमें कंफिगर करने के लिए तो हो गया यह यह यूजिंग कि यूजिंग वारे काम कंप्लेट हुए ठीक है यह दो चीज़े हमने भी एड की है बाकी तो एड था तहने से ठीक है उसके बाद यह लिखा है पब्लिक पार्चल क्लास डिफॉल्ट ठीक है यह कर लिए इसके अंदर आके हमें ग्लोबली डिफाइन करना है इसके अंदर होगा तो पूरे उसमें एक्सेस हो गई है सारे पेज में क्योंकि इस पब्लिक के अंदर ही जितने फंक्शन्स हो जितनी भी इवेंट है सवाने है ठीक है यहां अगल लिख देगे तो सारे इसमें हम एक्सेस कर सकते हैं तो हमें यह दो वेरिवल हम बने लेके एसक्यूएल कमांड के अंदर जो एक्सेस हो रहा है इसमें एक वेरिवल हमने बना दिया उसका सीन ठीक है इस ऑब्जेट का एक वेरिवल बन गया हमारा सीन अब हम आगे काम करेंगे अब यहां पर हम कनेक्शन को स्टैबलेश करेंगे कैसे करेंगे हम लिखते हैं इकवल टू न्यू इएसक्विल कर्णेक्शन और पर फिर यहां पर लिखने यहां के डॉट लगा के हम लगा देंगे कनेक्शन स्ट्रिंग करते हैं यह हमारे कनेक्शन स्ट्रिंग करते हैं कई बार कई जगों पर लिखा रहता है इंटरनेट वग्यार में यह घलत होता है फिक है वह और इसको फंक्शन समस्ते फंक्शन नहीं है ठीक है यह हमारे काम कंप्लीट होगा है अब हमें सेब बटन पर डबल क्लिक करना है क्योंकि यह इवेंट सुना होगा इवेंट प्रोग्रामिंग इवेंट ड्रिवेंग प्रोग्रामिंग को यह सपोर्ट करता है कौन यह सब्सक्रामिंग प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग कि अनलोड इवेंट राते हैं इसके अंदर में काम करना है ठीक है अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हमक्नेक्शन पे काम करते हैं लिखते हैं connection यह हमने comment line बना दी ठीक है तकी याद रहे हैं आपको connection connection में सबसे करेंगे connection को open cn.open open function है connection को open कर देगा बगए open की आप काम नहीं कर सकते ठीक है उसके बाद एक हम variable लेते हैं string string k a for command ठीक है इसके अंदर हम command fire करेंगे इसमें हम लिखेंगे insert table name इंसर्ट into table name के हमारा reg यह basically oracle का concept ही है जो हम यूज करते हैं command और पढ़हीं हुए जो command है वही सारी command ही होती है इन सब चीजहों में तो लिखा हमना insert into table name एक keyword लगता values व-a-l-u-e-s ठीक है इसके बाद हमें करना है bracket को open and close इस bracket के अंदर आना है फिर कैसे काम करना ध्यान से देखीगा सबसे तहले double code दो बार अंदर आके text box तूसरा text box तीसरा तीसरा रेडियो लिस्ट चौथा list box drop down फिर text box फिर से अगे ठीक है तो यह हम इस तरह से करेंगे आपको याद भी होजाएगी चीजी कि याद होने के बाद फिर आपको ऐसा कुछ पी परिशानी नहीं रहीगी आसानी से काम कर सकते हैं बस इसको follow करें ठीक है कई वार गल्तियों होती है हम काम कर लेते हैं अभी लगता कि हमने सहीं कर लिये लेकर कहीं न कहीं कॉमा स्पेस इन सबकी मिस्टेक से डेटाबेस पर डेटा नहीं जाता है आराम सा एरर को पढ़िए और उसको कम्प्लीट करिए ठीक है पूरे लगा दिए टेक्सट वॉक्स प्री रही था यहां पे था ड्रॉप डाउन ड्रॉप डाउन लिस्ट वन डॉट टी एक्स टी जो भी आप सेलेट करेंगे वो चला जाएगा इसका टैक्सटी है ठीक है फिर उसके बाद क्या है रेडियो रेडियो कैसे लिखा जाएगा इस पर लिखेंगे लिखना बस्तुन है बाकी नीचे आता आपने आप इसको एरो से सलेट करी नीचे आके यह मने लिस्ट टी एक्स टी यह ने कॉल लिया और अंपिन जो हमारे पास एक टैक्स बॉक्स है उसको भी हमको टप कर जा करते हैं तो कह रहा है जो में काम करेंगे कमांड तो हम लिखेंगे कमांड में हमें पास करना है दो चीजे हैं क्या है क्या है क्या है के फॉर कमांड जिसमें पूरा कमांड लिखा हुआ है उसको हमने पास के अबजेक्ट में ठीक है फिर हमने क्या किए चीन को पास के अबजेक्ट में ठीक है यह यहां तक काम मारा हो गया ठीक है अब यहां से किये है क्मांड अब इसके बाद हम लगाएंगे रीडर क्लास तो रीडर क्लास हमारे पास काफी सारी है ठीक है अभी हम आपको एक ही बताते हैं cm.execute-non-query रीडर क्लास है ठीक है इस क्लास के अंदर क्या होता है इस क्लास के अंदर insert update डिलीट इन कमांड को इन कमांड को execute करने की responsibilities की होती है इसके अंदर इनकी definition होती कि अगर यह command आई है और इसके object ने call किया है हमें तो हम इनकी जो command है उस command को क्या कर देंगे execute करा देंगे run करा देंगे ठीक है अगर यहां पर class change कर देंगे आप तो गडबर हो जाएगे इस इंसेट में अगर हमने execute reader लगा दिया हमारा हो गया इंसर्ट का code इंसर्शन का यह code नहीं है इतने से डेटा आपका database में डेटा चला जाएगा मैं save करता हूँ उसको फिलाल ठीक है और इसको हम करते हैं यहां से run run करने के लिए कई तरीक है मैंने बताया था यहां पर भी क्लिक कर सकते है इसके डिजाइन पर भी आप right क्लिक करके व्यूं ब्राउजर कर सकते हैं यह पूछ रहा है प्राउजर पर आगे देखिए यह लोकल होस्ट यहां से चल गया है यह स्टीटीपी लोकल होस्ट इस तरह सी फोल्डर कर नाव हमार आगया यह लोड हो रहा है लोड होने के बाद हम इसमें अपना काम करेंगे डेटाविस में डेटाव को एड़ करेंगे देखिया आगया अब इस पर नाम लिखते हैं अब जूंग अभी टोंपर सपोर्स पारा एंदोर अब इस में पुटक किया और हमने से बटन पर क्लिक किया इप डेखि करसर यह भूंगरा ठीक है से पकलिक के लेकर ना तो कोई मर पास मैसेज आया यहां पर डेटा से वहा और नाहीं कुछ हमें यह पता चला ठीक है यह सामने बस भरकिस ने दिखा दिया किसी का माईक ओपन है कि कुछ पूछना है अब देखते हैं कि डेटा आया है कि नहीं आया आप तो यहीं पर देख सकते डारेट इस पर राइट क्लिक करिए कि राइट क्लिक करने के बाद यहां पर है शो डेटा शो टेबल डेटा इस पर मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहां पर डेटा आ जाएगा कि देखिए डेटा आगे हां पर है ठीक है मैं यहां से सुधार देता हूं अलका सभी कर दे रहे हैं इसमें आप एक डेटा आइड करते जाएंगी ठीक है अब इससे हम काम करते थोड़ा सा इस तरह सब्सक्राइब करें पूरा डेटा यहां से क्लियर हो जाना चाहिए हम क्या करेंगे यहां पर इस कोड में लिखेंगे होनी से पहले हम लिखेंगे टेक्स दॉक्स. wax1.pxt इसका मतलब आपक्स ब्लैंग गारेगए गरेटा लिखाई वूँ डेटा है रिमूव हो जाएगा इससी तरह लिखेंगा से टेक्स worse true milk तू यह थ्री और एक हमारे पास है drop down लिखेंके drop down one dot selected index selected index बहुं क्या कर दिंगे इसको selected index में पास कर दिंगे जीरो यह जीरो उने पास किया स्यमीकूल है इससे क्या होगा एक्षिली औरेह ही औरें ately होते हैं यह ये रहीं कंट्रोल कहला आता है ये औरेके यह रहने वाला है गोपाल का ठीक है और अड्रेस देदेगे अड्रेस देख से बडर के पे क्लिक कर रहा है से पे क्लिक किया है कि यहां करने के बाद देखा आपके क्या हो गएक टार रिमूव हो गया fent प्रूज के लिए हम इक हम इनए इनटकर आएंगे ले लेख रोपय देख रादी इस रो हम कर दिंगे यह critique अब यहां आके हम रख रहे हैं कि लेवल में क्या करेंगे इस लेवल में यहां रन करेंगे लेवल में इसका टेक्स्ट आएगा लेखे, इस text को हम कर देंगे blank अब देखना level का design जो है वो design change होगा सा यह देखिए script आ रहा है सका मतलब है level हमारा blank है अब हम छलते save पे save में जाने के बाद हमने क्या की है यह यह नीचे लेखा लेवल वन और टी एक्सटी एक्वल डबल कोट के तरह मैसेज़ एक डाल देखते हैं नाया इसमें डेटा पूटप करके कुछ खलका सा चेंजी कर दे रहो हुए ठीक है यह एक्वालियर से वालियर कोई अड्रस नहीं पता है हमें जबल पूर लेते ना जबल पूर में ले लेंगे करते हैं यहां से बटन पर क्लिक यसी क्लिप के से बटन पर लेविल में कुछ आया नहीं एक दिख लेते हैं जब की लेविल बन बन ने मैसेज लिखा है एक प्रेट यहां से सेव नहीं हुआ है ठीक है इसको सेब करना जरूरी है जब तक सेब नहीं करेंगे न अब तक वो लेगा नहीं देखिए ऐस्टिक बना है यह सेब कर दिए एक एंट्री और कर दे रहे हैं उस एंट्रिमें ड अब यह सेब बन पर प्लिक करता है यह से प्लिक गया अभी देखिए कह लेखा यू है सेशेस्फुली रजिस्टर्ड ओके यह वो गया अब चाहें आप तो इसमें जाकि इस लेविल को थोड़ा कलर भी कर सकते यह से लेविल ने चूज किया इसमें किसी ने किसी एक बटन पर ऑटोमेटिक होता है ठीक है यहां होगा यहां होगा यह हट नहीं सकता है यह अपने सकता चैण बॉस का और अ कर देक लिए का इस लीच कर देख रहरो पने लिगाना? सब्सक्राइब कर्सर कहा आगया, फस्ट वाले में ठीक है, ये रैड होगया आपका, ये डेटा पूट अप होगया, ठीक है, तो ये मुझे ऐसा लगता कि फस्ट ये सेक्शन तो आपको समझ में आगव डेटा वेस कैसे क्रेट किया, डेटा में डेटा कैसे इंसट किया, ये ऐक लिएर होगया, सभी को, इसमें किरें को कोईड हो तो पूछ ले, ये झुल्डर बर्जान तरह थे न विजुन इन स्टूडियो का, ये है 2010, 10 ठीक तो आगे हम आगे step में बढ़ते हैं आपको हम बता रहे हैं कि lesson 2 में हमें क्या करना पहले इसको समझा देता हूं इस section में सीखने वाले database में data को कैसे display किया जाए ठीक है database में data कैसे display हो वो हमें सीखना है इसके लिए हमारे पास grid view control है उस grid view control को देखेंगे आप यहां पर हमने design में दिया है देख रहे होंगे आप ठीक है वह आपको बढ़ाता है grid view control को ड्रैक करके लेके आएंगे ठीक है उसके बाद grid view में जो लिखा है लिखा ना grid view tasks ना इसमें auto format होता जिसमें इसका design change कर सकते है एडिट कॉलम है एडिट कॉलम पे हम क्लिक करेंगे एडिट कॉलम में क्लिक करने के बद यह box आपके पास खुलेगा इस box में आप देखेंगे यहां से हमें काभी सारे item मिलेंगे बहुत सारे item मिलते है जैसे कि bound field check box hyperlink image button image command यह सब मिलता है ठीक है तो अभी हम फिलाल आपक एक फिल्ड देने के बाद उसका text का है जैसे पर्मीशन नहीं पता होंगे आप इस पेस देके नहीं बना सकते उसी प्रकार से डेटावेस में भी आप सेस देके नहीं बना सकते लेकिन यहां पर आप देख रहे है इमेल आइडी अच्छी लिख रहे है तो इसमें क्या है य इसको मिनिवाइस करते है करते हैं तो मैं एक काम करता हूं एक अलग टेबल लेते हैं या सी टेबल में दिखा दे हैं कैसा चाहते हैं अप लोग इसी टेबल में दिखा दे हैं confusion न, confusion यहाँ पे हम एक form add करते हैं इस भाहने format करने हम सीख जाएंगे, इसमें right-click करते हैं add new item अब हम इसका नाम देंगे इस फॉर्म का आरेजी डिटेल्स अंडर्ट को अंडर्सकूर डिटेल्स हमने दिया वैब फॉर्म लिया शीशा आप लिया एड किया यह भी ब्लैंक आए गए तो यह देखिए ब्लैंक आगे इसको भी हम डिजाइन करेंगे दि सबसे पहले हम की चारें यहां पटन औरा देते हैं इस वाले अम्यां युह हम यहां पी बटन देते हैं यहां रखते हैं एक लिंक बटन रखते हैं यह लेकर आते हैं यह लिंक इस बटन पर हम लिखेंगे registration detail इस पर क्लिक करेंगे तो हम कुस फॉर्म पर पहुंच जाएंगे जो फॉर्म हार बना है राइट क्लिक किया प्रॉपर्टी में गए यहां पर आपको प्रॉपर्टी मिलेगी पोस्ट वैक यूर्ल का मतलब है कौन से यूर्ल में इसको भीजना है ठीक है हम इसको किस फॉर्म में भीजना चाहरे है जो हमने दूसरा फॉर्म बनाया है इस पर क्लिक करना है और यहां मिलेगा reg details बस इतना हमें इस पर क्लिक करेंगे वहां भीज देगा ठीक है इस फॉर्म को फिर से डिजाइन करते हैं ठीक है यह हम देख रहे हैं यह पी टेबल जो हम टेबल लेके आया थे टेबल लेकर करके यहां पूट अप की टेबल पूट अप करने के बाद हमने यह वापस राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में आके विया लाइन जो है इसको एक नीचे वाला मौडीफाइ करते इसमें हम टेबल लिखाएंगे ठीक है उपर हम लिख दे रहे हैं अधियल्स जो भी डिटेल्स हमने सलेक्ट कर लिया ठीक है और इसका हम साइज कर है एच वन के बाद इसमें हम कलर कर दे रहुए अब इस section में हम लाते हैं जो कंट्रोल हमने कहा था आपको डेटा कंट्रोल डेटा डिस्प्ले करना इसलिए डेटा कंट्रोल ग्रिड वी यह ग्रिड वी हो आगई हमारी ठीक है आप देख रहें ग्रिड वी हमने लाके रख दी हाँ पर अब हम इसमें इस master tech पी क्लिक करते हैं यह master tech कहलाता है ठीक है इसका फॉर्मिट सबसे पहले हम सैट कर दें यह काफी सारे फॉर्मिट बने हैं आप कलर भी चेंज कर सकते हैं अपने हिसाफ से जब भी आपको लगता है ठीक है यह हमने ले ली ठीक है अब इसकी सबसे पहले विट्थ आप सैट करें विट्थ को करें 100% हमेशा विट्थ हमने की 100% विए देखी पूरी फिट होके आगए अब हम इसको अगर आप इसमें चाहें कि नेम डेट ऑब बर्त बस दिखाना दो चीज़ पर डिस्पले होगी बाकिशी डिस्पले नहीं ही ठीक अभी तो हम सब कुछ बाउंड करने वाले आईडे यहां पर हम गए एडिट कॉलम किया एडिक क्रने के बाद देखिए वौक्स आया फील्ड बॉक्स ठीक है यहां पर बाउंड फिल्ड है एड किया एड करने के बाद हमने आईडि के जगा में लिखा सीरियल नंब अब ठीक है जिससे अमने इस प्रिल लिखा वाहा लिखा था नेम हम लेकरे इस तुर लिख रहे है इस तो लिख रहे नेम ओफ इस्टूरेंट कई बार कॉलेज यह किसी एपलिकेशन को आप बनेगे तो इस रिक्वार्मेंट आती हैं ठीक है और कभी भी फ्रेक्वेंट्री रिक्वार्मेंट आती हैं बोलो कभी बोल जाती कि ऐसा कर दो ये कर दो बदन दो इस तरह साब हैडिंग इसकी चेंजी नेम लिखा था हमने फि लिखा तो याद नहीं है रहा रहा मुझे रिंख लिख ले तुए यहां पर देखे न आद रिफ्रेश कर सकते हैं पर आइट जी करके कर रहा थे साथ यह लिख यह लिखा यह लिखा हमने वांट का विल फिल से लिए फिर हमने डेटा बाउंट यहां पे फिर हम करते हैं उसके बाद लिखा था जैंडर है ना हम यहां पर लखेंगे जैंडर जैंडर हो गया और यह स्मॉल लैटर नहीं जैंडर लिकाथी है इसके बाद माउन फील में जाके इसको हम करेंगे address एड्रेस लिखा और यहां भी हम जाके लिखेंगे एड्रेस एक एड्रेस कर दें ताकि सोरी हाँ इसको रहने देना ओके डन यह देखी यह आगी बाउंड लेकिन बीच में कुछ-कुछ नेम आप दी स्प्रिंट बाउंड नहीं हुआ है उसमें शाद कुछ लिखना भूल ग है जब भी आप बाउंड करेंगे इसमें ऑटोमेटिक ची होती है और जनरेटेट फिल्ड इस टिक को हटा देना यह नमूनिक हो जाएंगे यहां से ला इसका थोड़ा आपना डेकोरेशन कर लेते हैं जैसे कि यह फील्ड देख राप यह सेंटर में यह लेफ्ट में है तो होरिजोंटल सेंटर करते हैं सोरी लेफ्ट करते होरिजोंटल और वर्टिकल वाला करेंगे मिडल ठीक है अभी बता रहूं आपको कि इसकी विट्स जम रखेंगे 50 परसेंट ना तो बहुत अच्छा दिखाए दे गई है कुछ इस तरह से ठीक है कुछ गडबड होगी लग में अब इसकी रोकी स्टाइल में हो आ आ जाते हैं अभी हैडर स्टैल हम था इसको mutlosed करते यहां सेEr्ण बड़ा सकते हैं आ अगर आपको इसकी हेड़िंग बॉल्ट करनी हो फॉन्ट में जाके आप बोल ट्रू है पहले से यह सब सेटिंग इसकी है यहां से कलर चेंज करना कलर चेंज कर सकते हैं जैसे यह बैक कलर यह है और बंद हो गया अभी क्या है इसलिए कुछ रैड कुछ उसके कम्बनेशन मैं चार हों कि यह आए कुछ इस तरह से और इंज यह देखिए स्टोर्र को आप हम काम करेंगे इसकी रो में तुसमें है रो स्टाइल नीचे देखिए रो स्टाइल को मैंने क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद यहां पर हम सैटिंग करेंगे यह होगा लैफ्ट में और यह होगा हमारा मिडल में और इसकी हाइट हम करेंगे 50% यह देखिए एक दम होगया सही इसको सेप करते हैं अब हमें करना है कोड कोड इसके लोड पर होगा मतलब जैसी फॉर्म मारा ओपन हो तुरंट डिटा दिख जाए तो ऐसे जो कोड होते हैं तुरंट दिखने वाले उनको हमानिशा करते हैं पेज के लोड इवेंट में ठीक ह पाखी सेव एप निकली बटन में किया था देखा वह समय आपने ठीक है करने करते हैं यह दो जो फाइल है इन फाइल को हम यहाँ पर एड करेंगे यह दोनों फाइल समारी आगे कनेक्शन वर कंफिग्रिशन यहां पर बनाने हैं इसमें दो वरिवल दी है ठीक है यहाँ प सेट किया ठीक है अब हम यहाँ पर कनेक्शन को स्टैबलिश करेंगे तो कनेक्शन हमारा अल्रेडी स्टैबलिश्ट है यह इसको कॉपी करते हैं और यह सैट करते हैं एक बार सैट होने के बाद फिर आपको परिशानी ज्यादा नहीं होती है आप ऐसा कॉपी बेस करके भी सी एन डॉट ओपन यह कनेक्शन ओपन हुगा बंद किया सेमिकुलेंट को टब के यह किया अब आएगा हमारा कमांड कमांड में स्ट्रिंग के डबल कोड डेटा को देखो आपने एसक्वेल की कमपोनेंट पढ़े होगे ना एसक्वेल की कमपोनिंट में होता है डीडीयerm डीयेमल डीचल में data defined language इसमें ultra command drop command और create command आती है और dml में आती INSERT command delete command update command ठीक है और DQL होता है data query language इसमे मात्र command आती वह हो select command हम अप्ला करेंगे now उसलेक्ट कमांड का यूज डेटा बेस्टो डेटा को डिस्टले करने की लिए होता है हुआ है का अचीव कमांड को स्थिक्ट का मतलब और अगर कुछ डेटा लेना तो हमें लिखना पड़ता है यहां पर सेलेक्ट नेम ओमा डेट ऑब वर्थ और सिटी फ्रॉम यह जब आपको ऐसा करना हो तो अब इस तरह से कर सकते हैं ठीक है एक एक फील्ड अगर आपको लिनी है यह इसमें ग्रीन लाइन आ रही है ग्रीन का वेरिबल वनने वाला है तो यह रहा दूर जाएगी cn equal to new sql command command k,cn यह पास कर दिया है यह सेमें गुलान लगा के हमने किया अगरी रीडर ग्लास लाइन से नहीं है डबल लाइन से रीडर ग्लास में थोड़ा से डिफ्रेंस है पहले वाली रीडर क्लास कहती है हमारी एक्जेक्यूट नाउन ग्वेरी थी, अब मारी है execute रीडर डेटा्वेज से डेटा को रीड करने के लिए ठीक है इसको और फायर करते है जैसे रास्ट आप लास्ट टैम ने क्या किया था cm.execute turn करी लगाई तो इसमें होगा dr equal to cm.execute reader कुछ इस तरह से इस line का मतलब समझें cm के पास copy है command की और connection की उसे ये execute करता है execute करने के बाद यहां पे लगा है assignment operator assignment operator क्या करेगा जो भी इसने read की है data ये सब virtual होता है तो जो वर्चुल डेटा उसने read किया है उस पूरे complete डेटा को भेज़ देगा DR में जूकि DR का नाम के है data reader इसने read कर लिया इस DR में इतनी capability होती है कि यह बहुत सारे उनने bind कर देता data जैसे text box में grid view में इन सब चीवे bound कर देता है ठीक है इसी लिए इसका use किया हम लेखेंगे grid view में बाइंड करना तो हम लेखेंगे grid view लेटा सोर्स इस पहले हम पास करेंगे DR को क्योंकि DR ने सारा item read किया है तो इसने पास कर दिया अब database में grid view में data आ गया है अब आतो गया है लेकिन इसको bind करना है ताकि हम देख सकेंगे इतने से डेटा आ जाएगा लेकिन हम इसके लिए हम करेंगे grid view वन डॉट डेटा बाइंड एक कमांड इसमें यह हमने फायर किये यह देखी और लास्ट उन करेंगे cn.close connection यह हमारा task complete हो गया है यहां से अब हम क्या करते हैं यह जो हमारा run है पहले से कहां गया एक entry और कर दे रहे इसमें इसको कर दे रहे शेवन आ रहा है यह हमने सेट किया हम सेप करते हैं यह सेप किया इस पर चूट गए ना चलेगा कोई दिक्कत नहीं है अब एक्सेप्ट कर लेगा हमने सब वैलिडेशन नहीं लगाए यह सिर्प रीजन यह था में यह लाना था इस पर क्लिक करें यह रजिस्टेशन डिटेल पर क्लिक किया क्लिक करते साथ आपने क्या देखा सारा डेटा आ गया आगे ना इसको रीफ्रेश करेंगे रीसेंटली डेटा भी आ जाएगा तब भी अंटर किया है यह देखिए है को क्लियर है जो हमने ग्रेट भी बनाएगे सबी को इसमें कुछ पूछना किसी को डाउट होई तो भी क्लियर कर लिए इसको ना कोई डाउट ने गूट ठीक आगे हम देखते हैं जबारा काम यहां तक कम्प्लीट ठीक है अब हम इसमें काम करते हैं सर्च पर काम करना है लेकिन सर्च में हमने एक इमेल आईडी को आप्शन नहीं दिया है इसमें इसमें हम सर्च का एक ऑप्शन बनाने वाले हैं कि जो ग्रिड व्यू हमारी है इस ग्रिड व्यू में डेटा भी सर्च होके आ जाए इस ग्रिड व्यू हम लिखेंगे एंटर नेम और फिर यहां लिखेंगे एक रखने एक टेक्स बॉक्स और इस टेक्स बॉक्स के बाद हम रखेंगे एक बटन हम लिख देते हैं सर्च इस तरह से मैच करें जैसे कि यह लिखा है इसका हम कर देते यहां से पहले बैग्राउंड कलर कुछ यह और इसका हम कर दे रहे फोर गर्ण कलर कुछ वाइट यह और इसको आप इस सर्च में काम करने हैं सर्च वही है लेकिन यहां पर सर्च में समझे लगा है लेकिन यह कह रहा है एंडर नेम को यहां पर इंपुट करो अब सर्च करेंगे तो हम इस तरह से पढ़ेंगे लेकिन करें सेल्च यह एक जड़त कर्यारें सुस्कानगे सेल्च टेबल यह ठीक यहाँ पर कुछ अंतरहें सब्स 2021 되면 here clause , that documentation ृच्टनैट वी लगाते है're clause के रूप में और भी लगाते है clause के रूप में और not भी लगाते है clause के रूप में ठीक है मैं और बहुत सारे clauses होते है जैसे गुब डाय आपको मिलेंगे आगे चलके ग्रूप आए मतलब यह है कि जैसे हम इंपुट करवा रहे हैं किससे इंपुट कोपाल एंपी वालियक आप रजेखस में कॉमन क्या है एंपी तो जब हम इसको सिटी वाले जो स्टेट वाला लगाना पड़ेगा नहीं लगाएंगे तो क्या होगा इतनी बार आपने अलगलग सिटीज में इंपुट के पचास बार एंपी बस नजार आएगा वहां पर इसलिए वहां पर गुरूप आप लगाना पड़ता तो जितनी भी कॉमन चीज़े होती है उसको एक ही बार बिलें वेर क्लॉज लगा है एक्वल सिंगल कोड डबल डबल गोड रिक्स फ्लस इमकाहारा टैक्स बॉक्स वन के टेक्स्ट पे यह इतने से डेटा हमारा डिस्पलै हो जाना चाहिए से हो जाना चाहिए ठीक है हम यहाँ देख लेते हैं यह हमारा एक्जिएक्यूट है र अब देखें नेम क्या है विजय मुहन पाठक मैं फिलाल कॉपी टेस्ट कर रहा हूँ है ठीक है क्योंकि भाई इसमें टाइप करेंगे तो हाँ आतर है यह विजय मुहन पाठक यह हमने लिखा सर्च किया यह सर्च किया कहीं पे एरर है नियर सिंटेक्स इक्वल यहां पर एर इस अनियर सर्च कर रहा नातों बेटा वेस में नेम सर्च करेंगा नीम आम bubb लिखना पड़े गा यहां पाने एक और लगा सकते है यह ठीक है यह ठीक है इतने से काम चल लाएगा अपना इस तरह से यह नाम हमारे सर्शों के यहां पर आगे ठीक है यह और नाम देख लेते हैं इस तरह विद्ध्यार्थी नहीं है कोई नाम कोई नाम नहीं अरजुन का वी अपन ने कर दिया थे डिटावेस में अब यह नाम क्यों नहीं है यह दिख रही पड़ेंगे जो हमने बाद में इंटर किया हम इसको एग्जेक्यूट करवाते हैं चार ही नाम है वाकी इंसर्ट ही नहीं हुए थो यहां पर बताया है आपको और यहाँ पर सरर्च youtube कर सकते हैं जो भी करेंगे सर्च हो जाएगा इसके अलाबह एक और छी हम बताते हैं इसमें जैसे हमने लिखा स्में और में search by name select from table name रेजी where name equal to text box 1 यहां एक और लगा सकते हैं जैसे हमने लगा दिया और और clause लगा दिया हम यहां पर दूसरा भी ले सकते हैं content इसे कई जवाँ पर यह डाल दो यह यह डाल दो ठीक है तो हम यहां पर ले रेजबर्ग city हमने city भी ले लिया और designing में हम जाके यहां पर city भी देते हैं यह डिजाइनिंग है इंटर नेम पॉलिक city से भी सर्च करके डिटाय देते हैं यह डिस्पली किया यहां आते हैं बैक करते हैं उसको और बैक करते हैं और बैक करें जाग्या ठीक है रिफेश कर ले रहे हैं यह देखे रिफेश हो गया अब इस बार हम city से सर्च करेंगे city मैंने सब्स डाल दी जवलपुर जवलपुर डाली इसको सर्च कर लेते हैं यह देखिए जवलपुर सर्च होंके नहीं आ रहा है और इस से आ रहा है कुछ गल्ती हुई है देखो गल्ती कहां देख रहे हैं एक तो तीन चार कॉलम में इसमें एड की है बाकी कॉलम एड नहीं की city वाला कॉलम ही नहीं इसमें न यहाँ पर कह रहे हैं तो यहां पर city हमने लिए जेंडर के बाद है यहां कुछ गल्ती हुई है बड़ी लेख लेते हैं एड करते हुए कॉलम में जो जेंडर है जेंडर में यहां पर city जेंडर में जेंडर है एड्रेस में एड्रेस है डेट आप बर्त में डेट आप बर्त है एक एड कर लेते हैं यह एड की हमने इसको हम ले आते हैं यहां पर यहां लेक्ते city और यहां फिर हम एड कर देंगे city यह एड के city ओके save और यहां पर हम करते हैं रिफ्रेश city भी डिस्प्ली होनी चाहिए यह city आ गई ठीक है city में आ रहा है जेंडर और और जेंडर में आ रहा है city तो यहां पर कुछ mismatch हुआ है columns में इन में देख लिए name of the student, date of birth, gender में जेंडर, city में city, address में address, okay यह जो एरर है न यह एरर टेकनिकल एरर है क्या है यह एरर टेकनिकल एरर है कैसे बूले कि हमने database में data को भेजा वहाँ पर प्रॉब्लम होगी database में जबने data को भेजा तो यहां पहले हम देखने क्या क्या हमारे पास है एक text box, दो, तीसरा radio, चौथा city, ड्रॉप डाउन यहां पर एक mistake है चौथे नमबर पर क्या है यहां पर रेडियो है और तीसरे नमबर पर यहां पर यह है इनको हम यहां से कर देंगे place तो यहां से गए database में अगर हमने जो controls है उनका कर यहां सो वहां switching किया तो डेटा को इस तरह से कहीं कहीं भीज दीता है ठीक है उसके supply कहीं भी हो जाती है और supply के बाद हमें इस तरह से डेटा नजर आता है जो डेटा हम देख रहे हैं इसके डेटा को हम चेंज करते हैं चेंज करने के लिए table हमारी बनी थी ना management studio में राइट क्लिक करके इसमें एक option मिलेगा आपको edit top 20 rules इस पर क्लिक करें सारी जो table का data है वो हमारे पास display होगा हमारे सामने यह data display होगे हम यहां से change कर देते हैं ठीक है सब चीज होगी वापस अब अगर यहां refresh करेंगे तो आपको data एक दम perfect मिलेगा जहां पर जो था यह देखिए ठीक है असे जबनी हम पर इस मेरे सार्च पर में डाला जबन इस तरह नतर्थ इस तरह साब data को सब्सक्रार कि यहां किसी हम कर दो ठीक है, ओके, continue, पड़ देखने वाले हैं, ठीक है, अब हम डेटा डिलीट वाला जो section वो हम काम करने वाले हैं, ठीक है, हम क्या करेंगे, एक विट कोई गलत खुल गया लगता है, अब जैसे ग्रिडवी में वार पस डेटा है, ठीक है, तो यहां पर हम एड कराएंगे, नेम अगर परफेक्ट होगा, और अगर यहां पर क्लिक करेंगे, यहां पर डिलीट बटन पर क्लिक करेंगे, तो डिलीट हो जाएगा, ठीक है, इसको हम डिजाइन करते हैं अभी, इसका नाम हमने रखा, डिलीट, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड रकॉर्ट के शॉट में, अभी सी, ठीक है, एड किया, यह एड हो गया, अब जूए हमने यह बनाया था, कई बार क्या होता, डिजाइन हमें जैसी यह डिजाइन है, अब डिलीट में देख़ए हमें क्या करना इस टेवल को सीधा, शीधा कोपी करेंगे, और इस्में आके, कोड को पेस्ट करेंगे, यरी कोड को पेस्ट करेंगे, देखीवई डेजाइन सेम, आपके पास आगए, अब हमें क्या करना ह्या, यहाँ पिलिखना, एंटर नेम, पिलिखेंगे, डिलीट, हमने लिक दिया खीक है अब इस पर हम काम करते हैं इस पर डबल क्लिक किया हमने अब इस खाली ब्लैंक ही है वही हम काम करते हैं जो हमने किया करेंगे इसका जो कोड है कि यह तो connection हमारे पास जो बने है इन कनेक्शन को हम यहां पर लगा देते हैं यह connection आगया यहां पर हम वेरीबल लेना है जैसे कि SQL Command क्यान कनेक्शन और लगेगा SQL data reader शोरी यहां पर सेमिकुलन नहीं लगा इसलिए यह एरर दे रहा है सेटिंग में नहीं आ रही है लगे एसक्वल डेटा रीडर क्योंकि हमें काम करना है टेवल पे ठीक है और हम यहाँ पे काम करते तो यह रीडर तो इसको सीधा कॉपी करते है रीडिंग वाले डेटा को हमने पेस्ट किया यह देखिए ग्रिडवी में डेटा तो डिस्प्ले हो जाएगा अब हमारा आता बटन का जो डिलीट बटन जो हमारी बनी न यह इस पर हम कोड करेंगे डिलीट का डिलीट कोड किस तरह से अपलाई अब करेंगे अब हम कमांड चलाइगे ठीक का मांड मा लिख रहे है स्ट्रिंग विड दबल कोड इट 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 फ्रॉं टेबल नेम हमारा क्या है आर एग वर क्लॉज लगेगा वियर नेम इक्वल तो सिंगल कोड दूट डबल कोड अस प्लस और यहां एगा टेक्सट वॉक्स वन से हमारा नीम आ रहा है ठीक है टेक्सट वॉक्स वन के टेक्स में जो भी टेक्स होगा उसको यह मैच करेगा किससे डेटावेस के नेम से अगर यह मिल जाता है तो क्या करेगो इस रिकॉर्ड को डिलीट कर देगा पर नहीं मिलने पर कुछ नहीं करेगा चाहे तो अब हमें क्या करना है कमांड का ओप्डेट कॉल करना है कमांड ऑब्डेट ही हमने किया इसमें कमांड आ गया है इसमें पास किया के कॉमा सियन इसके बाद हमारी लगेगी रीडर क्लास नहीं इसके बाद में रीडर क्लास लगेगी लेकिन cm.execute-non-query यहां लगा दी रीडर क्लास और यहां पर में लास्ट में कनेक्शन प्लोज भी करना है इससे क्या होगा डेटा हमारा डिलीट हो जाएगा इसी को हम रन करते हैं यह रिफ्रेश किया हमने इसने हम डिलीट करने सबस्ब्स ले रिकॉर्ड पाठक के रिकॉर्ड को यह कॉपी किया नेम यहां नेम पर टक किया और डिलीट बटन पर क्लिक किया इसलिए क्या करते हैं इस पर यहां सबसे नीचे कनेक्शन क्लोज के बाद हम लिखते हैं इसका मतलब होता पेज को कहां भीजना है आपको उस बड़न पर क्लिक करें तो कोड के साथ साथ डेटा कहां जाए ठीक है जिसे हम लॉग इन का बनाएंगे लॉग इन होगा तो लॉग इन करने के बाद डेटा लेके कहां जाएगा अपने होम पेज पर हम वहां पर यूज करेंगे अभी फिलाल हम इसी पेज पर रिडारेट कर रहे हैं ताकि पेज रिफ्रेश हो हमारा डेल अंडर्सकोड रिशी डॉट एस पी एक्स को रिफ्रेश कर लेता हैं अब हम करते विजीत का डेटा डिटी ठीक है लिखा विजीता पंडेथम नहीं यहां पर लिखा और डिलीट बटन पर क्लिक किया है तो अब फ्रिक्वेंटली क्या करेंगा जैसे आप डालेंगे इस पेज को रिफ्रेश कर देगा तो डेटा सबीकों यह समें कुछ अडाउट है या कुछ पूछना हूँ इन कोड हमने देखें अभी डिलीट इंसर्ट और डिस्प्ले एंड सर्च यह तीन कोड हम देख चुके है ठीक है यह यह वह जबूँ कि अब हम मागे काम करने वाले हैं ठीक है अब्रेट क्वेरी पर काम करेंगे ठीक है के अपडेट क्यों करें जैसी कहांट करेंगे तो स होग और का मतलब इस तरह सम्दिक लिखाते हैं जैसे रजिस्ट्रेशनम complex ही है और है डिफॉल्ट पेज है हम यहां पर किसी चीज को सर्च करें अगर वो डेटावेस में मिल जाती है तो वो यहां पर फिल हो जाये इस तरह से काम होना चाहिए वो कहला है खगहला डेटा बाउंड कंट्रोल है तो कोई बात है इसको इसकां काम करते हैं किस तरह से काम कर रहे हैं ठीक है उस बाउंड कंट्रोल में से सिटी आएगा सबसीटी हुआपस करना पड़ेगा जेन्डर वापस सेलेट करना पड़ेगा लेकिन वहाँ पर में डेट आप बर्थ यह और यह एडिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा ठीक है हम इस पर काम करते हैं रॉट करते हैं राइट क्लिक एड निव आइटम यह हम लिखेंगे अपडेट रिकॉर्ड रिकॉर्ट पर मैंने क्लिक किया यहां टेबल हमने कॉपी कर ली थी हमने यहां से पेस्ट कर दिया ठीक है यह आगया टेबल हमारे पास यह यहां मिल दाएगा अपडेट अब यह जो बना है इसके बाजिव में बटन देनी पड़ेगी एक बटन हम ले लेते हैं यह बटन आगे इस बटन पर हमने लिखा सर्च लिखा और यह जो नीचे वाली बटन है से बटन इस पर हमने लिखा अपडेट इस पर नाम डालके हम सर्च करेंगे तो उसका डेटा यहां भर जाएगा ठीक है और हम यह जो भी करेंगे इस तरह से काम होना यह ठीक है है तो करते है का में सर्च पर क्लिक करते है डबल ख्रैक हमने सर्च सर्च आप्शिन खूलगे एक बाद काम कैसे कर रहां मैं आपको बता देत हो क्वेरी क्या है वो चीज़ समझना बहुत जरूरी है ठीक है अब वो हमें क्लियर होगा देखिए जिसे हमने यहाँ डाला इमेल एड्रेस सर्च किया डेटाबेस मिलके तो डेटा यहां फिल हो गया था कि इसमें कमांड लगे गई हमारा कनेक्शन लगेगी ठीक है यह सेलेक्ट क्वैरी लगने वाले है इसलिए सेलेक्ट एस्टिक फॉर्म स्टुडेंट वेर इमेल आईडी कहा रहे टैक्स वॉक्स वन में फिर यहां लगा डियर क्लास और फंक्शन होता है रीड फंक्शन इसक तो यहां चेक कर रहा है इस इमेल से संबंदित डेटा कर इस्टुटेबल में पढ़ा है रीड किया है तो उस से रिलेटिड डेटा को बाउंड कर दो किसमें है एस बॉक्स में टेक्स्ट बॉक्समें टेक्स बॉक्स внимание- और यदि नहीं मिला है तो क्या करो लेबिल वन में दिखा दो क्या दिखा दो कि इस संबेस बाउंड वन में दिखा दो डिटा डसर नॉट फाउंड और सारे टाक्स बॉक्स इसको Blanc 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 Prote warned यह कदर los reg o chignon बाउंड की ऊसदास की अप्डेट के बाद मिलीगी थी का कॉसा हेज्ट मैं काम करता हूं आभको रख़ लेते हैं डारैकली ठीक है वहाँ इसको पेस्ट कर देंगे सबसे पहले हम औब्जेक्ट यहां पर एड़ कर दें और यहां पर हम देने फंक्शन वह भी है था अब हम काम करेंगे बटन पर कौन सी बटन पहली बटन सर्च बटन सर्च कियागी सर्च बटन टू ठीकाँ इसको इसको मैं बनाया उपन किया है फिर हमने लिखा इमेल आईडी के जगा हम लिख रहे है लिए में समसर्च कर रहे हैं अब यदी डेटा हमें मिल जाता है लेते हैं अगर यह वैसे काम कर रहा है तू ठीक है पाइलेशन एर एक एर शेट रहे से तो को ठीक है इस तरह में नाम डालते हैं जैसे कि शिवनाराइन में डाला सर्च किया या डेटा डाजनोट फार्म डाला पाठक को डाला डेटा डासनोट फार्म डालते हैं अरजुन वी को अर्च करते हैं कि Department पडियाजने इसे जो दियार किया है सबकुछ कर सकता डेटा डेटा के बियार के पाए डियार की पास साड़ा डेटा होता है लेकिन डियार को और यहां पर काउंटिंग करें, आईडी का नंबर है, 012345, ठीक है, तो हमें क्या उठाना है, gender, date of birth उठानी है, date of birth किसमें आ रही है, 012, date of birth का प्लेस हो गया, 2, ठीक है, अब address का प्लेस देखा है, 012345, फिफ्थ नंबर का address आ रहा है, इप्थ हमने यहां पर लिखा, save कर देते हैं, ठीक है, एक बार फिर से सर्च करते हैं, सर्च हमने किया, यह देखी, सर्च करने पप सहीं आ गया न, पूरा data, हम यहां से बदल सकते हैं, जैसे, यह mail हमने किया, यहां पर हमने उसकी city गोपाल कर दी, यह रजवारा की जगा, MP नगर पर नहीं लगा, MP नगर जैसे हम get detail पर click करें, वहां जाके data हम देख सकते हैं कि data बदला है या नहीं बदला है, अपडेट के हम बात करते हैं, जैसे update पर हमने आप सभी कहा था कि हमें update पर क्यासे काम करना है, पेज बंद कर दिए कि, एक नट है, आपको update बताते हैं, update query कैसे काम करेंगी, देखिए, अपडेट का syntax समझी पहले, अपडेट का syntax कहता है, काम तो वही है, open connection अगरा, update यह कहता है, सबसे पहले update लिखिए, update table, और फिर करिए set, यह करना है, update table set, अब set क्या क्या करना वह आपको लिखना है, जैसे कि, इसमें लिखा है, name को set करिए, कौन सा text box है, contact को set कर यह तो यह setting है, यह setting हम करेंगे, लेकिन यहाँ पे clause है, जहाँ पर where लगा न, where email यह लिखा है, तो हम लिखेंगे where name equal to text box 1 में जो वा रहा है, उसको उठाएंगे, ठीक है, और बाकी code से, इस code को हम रप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, तो हम करते हैं काम इसमें, update query पर, ठीक है, update query लगबग, कुछ-कुछ तो same है, लेकर हम पूरा ही लिख दे रहें, चलिए, हमने लिखा पहले cn connection open, connection open किया, फिर हम लेखेंगे command string, a equal to double code, eight table reg set, क्या-क्या set करना है, वो हमें देखना है, setting क्या क्या करनी है, वो हमें देखना है, जैसे text box one को हम छोड़ दे, one के वे इस पे changes हो रहा है, असल में अपनी गलती क्या है, इसमें कि अगर हमें बनाना था, तो हम email address से कोई ऐसी field देते क्यों unique होटी है, उस unique field के लिख पे हम searching और updation करते हैं, फिलाल हम नाम को मान रहे हैं कि यह unique है, उसको लेके हम काम करते हैं, सेट क्या क्या करना है, सेट, टी ओ बी इक्वल सिंगल कोड, text box 2.pxt एक सैटिंग यह होगे हमारी, एक सैटिंग हमने यह ले ली, लास्ट मुट से लिकुन लगा देते हैं, अगली field कौन सी है, अगली field हम चैट करना चाहा रहे है, gender हमने लिखा यहाँ पे, gender, gender किस से आ रहा है, सिंगल कोड, रेडियो लिस्ट, रेडियो लिस्ट के टेक्स्ट से आ रहा है, जो भी टेक्स्ट वहाँ सलेट करेंगे बूठेगा, यह भी हो गया, फिर उसके बाद हम सैट कर रहे हैं क्या, city, हम यहाँ लिखेंगे city, single code, double code, plus plus, और city के लिए हमने यूज़ किया है, drop down, one, one, dot, text, क्यों भी रहेगा, और अंतिम हमारा एड्रेस, इसके लिए हमने लिया है, text box 3, dot txp, यह हमारा code होगया, update का, ठीक है, update code हमारा होगया, हम यहाँ पे एंटर करते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं धी, command equal, command equal new, SQL command, इसमें हम पास करेंगे, k, cm, तो गया हमारा, अब हमें काम क्या करना है, reader class चलानी है, इसमें reader class हमारी कुरानी reader class चलेगी, जिसे हम गोलेंगे cm.execute nonquery, यह लगा दी, और इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे label हमारे पास बना है, तो इस label में लिखने बढ़िया, इस label में लिखने वाले हैं, record updated, यह हमने इस तरह से काम कर दिया है, ठीक है, clear है यह सब कुछ जो भी था और सारे text boxes को blank का दिया जाएगा text box, 1.txt equal blank, text box 2.txt.text equal blank, text box 3.txt.text equal blank, top down, list 1.selected index equal 0, और इसी तरह से check, sorry, list, radio button थी radio, list 1.selected index equal 0, यह को टप किया हमने, सेमी कुलर हमें लगाया, गल्ती होगे, यहाँ एक को लगा, changes होगे, यह हमने ले लिए ठीक है, यह सेप किया record, हम यहाँ देख लेते हैं, इसको execute करके, यह हमारा बना था, यह हमने सर्च किया था अर्जुन को, अर्जुन को वापस सर्च कर रहे हैं फिर से, ऐसा कोई record नहीं है अर्जुन नाम का ठीक है, क्या record भी database में, database में यह है, अर्जुन वीर नाम का record ही है, है, यह, इसको हम बदलते हैं, इसकी date of birth सपोज है, 1997, यह है 3, record ठीक है, इन दौर भीज़े इसको वापस, ठीक है, और यह जो address है, address change कर रहे हैं यहाँ पर, अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं, इसे update पर click करेंगे, देखते हैं, क्या होता है, लिखते हैं, लिखते आया message record, updated, और सारी चीज़े clear हो गई, अब हम देखते हैं, get registration detail पर क्या होता है, यह देखे हमने click किया, और click करने के बाद क्या नजर आया है, हमें कहीं record update नहीं हुए अभी तक, यह इसको refresh कर लेते हैं, record update हुए न, अरजुन, आप उसका नाम तो update नहीं हो रहा है, ठीक है, उसमें हमने date of birth update की थी, address update किया, तो city update की थी, ठीक है, तो यह भी update होगे हमारा, इस तरह से हमने update का code भी सीख लिया, ठीक है, एक बार फिर से दिखा देते हैं, update code कैसे काम करेगा, सबसे पर अपडेट के लिए हमें search करना पड़ेगा, इसके वेस पजो record database में होगा, वो record search होके, inbox, इन सब material में आएगा, ठीक है, तो यहाँ हम select करेंगे, search कैसे कर रहे थे, search का code वही है, select from table name, लेकिन यहाँ पर लगा था where clause, जिसमें हमने लिखा था name, name के बाद हमने single code, double code लगा के command fire करके, यहाँ पर bound किया था, ठीक है, यहाँ तक तो clear था सभी को, फिर यहाँ पर लगा है DR, यहाँ पर check की एक function है DR, read नाम का, जो यह चेक करता कि data reader ने, जो हमने data डाला था, वो read किया कि नहीं किया, यह चेक करता, अगर read किया है, इसके अं मतब data भरे, तो record को खाली कर दे, ठीक है, और जब record ना मिले, उसमे record लिख दे, हमेशा ऐसा होना चाहिए, अच्छा यह concept, ठीक है, फिर हम text box 2 के text में हम लिख रहे हैं, क्या करे, DR ने जो read किया है, वो लिखे, कौन से position, जिस position को आप देंगे, वो वहाँ चला जाएगा, इ इस तरह से put up किया, else हमने set किया है, level 1 में, does not found, और text box 1, text box 2 को blank कर दिया था, आप चाहें, तो यह भी कर सकते हैं, ना मिलने पर, collected index भी 0 हो जाएगा, यह भी 0 रहेगा, वैसे पहले से 0 था, इसलिए उसमें कोई फर्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है, फिर connection close किया, हमने bracket बनने करने के बाद, ठीक है, यह हुआ, फिर update बटन पर click करने के बाद, हमने यह किया, जैसे इसमें record भर गया, फिर update बटन पर देखा, update, table name, आरे जी था, set क्या किया है, हमने DOB, DOB किसमें आ रहा, text box 2 में, gender किसमें आ रहा, text box, gender आ रहा है, radio बटन में, फिर city आ रहा है, drop down में, address आ रहा है, किसमे, text box 3 में, यह हमने देखा, और उसके बाद command होई, हमारी चली command हमने चला, execute query तक, फिर हमने label में लिख दिया, record updated, text box सारे blank कर दिया, इन सब को blank कर दिया, इस तरह से हमारा update code भी complete होता है, ठीक है, तो कल तिली हमारा जो, हलो, स्वाती में, हाजी सर, तो सर, एक सेकिंद, एक सेकिंद, स्टूरेंस, बिटा, आप लोग हैं सारे, online, यह मैं, यह वरक्शोप है, बिटा, one-sided नहीं है, कि सर, पूरा दो गंटे बोलें, आप लोग भी कुछ ना कुछ query कर सकते हो, सर ने इतना सारा code करवाया, आपको delete बताया, आपको grid view बताया, data insertion बताया, ठीक है, तो बीच-बीच में आप लोग भी interact करते रहे है, तो उससे हमको और clear होगा, कि हाँ, आपको समझ में आ रहे है, क्या चीज़ आपको समझ में नहीं आ रहे है, ठीक है, आपको बताया है, इस code से आप एक आपका minor project, major project जो होता है, या किसी का छोटा सा website आने वाला हूं, product upload कैसे करें, जैसे product upload करना है, फोट अपलोड करने, या फोट को शोओ करना, यह भी शोओ करेंगे है, और हम सीखेंगे admin का login, admin login कैसे बना है, कैसे session काम करेगा, यह कल हम दीखने वाले, और साथ महीं आपको बताएंगे, project में projection कैसे लगाते है, ठीक है, ज SDLC के फेस है ना आपके, कितने फेस होते है SDLC के, कोई बताएगा मुझे हैं? SDLC में फर्स्ट स्टेप क्या होता है? आरजुन ओनलाइन है क्या? आ रहे हैं! अर्जुन? अर्जुन? अलो? अर्जुन लाइट था ना मैंने देखा था पहने? आ हा हा हा, सर अर्जुन था माइक ओपन करो अर्जुन? इतने सारे स्टूरेंट है, कोई तो बताएगा मुझे SDLC SDLC स्ट्री स्ट्री कितने फेस होते हैं इसमें? कितने स्टैप्स इसमें? प्लैनिंग हो गया सो मैं काउंटिंग बताऊ ना एक, दो, तीन, चार्ल, पाँच, साथ, आट नो, दस है यह बहुत बड़ी गलती किताब में फाइव दिया कुछ बुक्स ले टोटल एट स्टैप होते हैं साथ स्टैप्स तो क्लियर हैं ठीक है, आठवा स्टैप आपका रिएंजिनरिंग है स्टैप बन आपका होगा प्लैनिंग, स्टैप टू होगा आपका सब्सक्राइब करते हैं उसको भी एक साल या दो साल को उस पैकेज को में अपड़ता है अगर कल का प्रोजेक्ट का काम हो जाएगा जो आपको प्रोजेट वगरा बना लाएगा तो किसी कोई डाउट हो कोई प्रशन हो भाई पूर सकता आपने अब अबहुंआ अपने पास दस मिट हैं दस मिट है बिटा का लास्ट सेशन है आपके वर्क्शॉप का और यह जो वर्क्शॉप चल रहे हैं इसमें बहुत सारे कॉंसेप्ट कवर हो रहे हैं पर डेटाबेस आप जो प्रॉजेक्ट में फ्रंट एंड बाक एंड इसकी कनेक्टिविटी कैसे करते हैं सॉप्वेर इंजिनरिंग के कॉंसेप्ट कवर हो रहे हैं आप लोग अभी फोथ सेमिस्टर वाले बच्चे नेक प्रेम में फिप्ट सेमिस्टर में डेटाबेस रहेगा ठीक है डेटाबेस में आप माइस्क्वेल या औरेकल पढ़ेंगे तो वहां पर आपको कमांड पढ़ अभी हो सकता देखे भी पेंडमिक चल रहा है सिस्टम नहीं हुआ किसी के पास है ना प्रॉब्लम होगी अभी लेकिन ये कोड ये वीडियो आपको मिलेगा ठीक है इस कोड से इस वीडियो से आप देखकर आगे काम भी कर सकते हैं राजेंट कुमार शाह ये भी तो थाना इस नहीं पता है कुछ राजेंट माइक कॉंट करूं कि यह सब्सक्राइब कुछ पूछा था अभी सब्सक्राइब करना सभी है और इसका वीडियो इसका जो हमने अभी लिट्रेचर आपको बताया वो इसमें जो प्रोजेक्ट अभी बनाये सब कुछ आपको ड्राइब में रखके शेयर कर दिया जाएगा ठीक है तो आपके रिकॉर्ड रख लीजेगा रिकॉर्ड जो भी हमने रिकॉर्ड दिये हैं इन रिकॉर्ड के बाद प्रैक रिकॉर्डिंग बन कर रिजेगा जीए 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 जीए